Hello everyone, myself Dr Syed Kaleem, BHMS CFN PGDCRM CCMP, गुप्त रोग व family physician, Dr Kaleem's clinic, Walgao road, Navsari, Amravati. मेरा मोबाइल नंबर है 9595383507। आने के पहले कॉल करना या फिर व्हाट्सअप करना, बिना अपॉइंटमेंट के नहीं आना, असुविधा हो सकती है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं anaemia. anaemia बहुत बड़ा टॉपिक है, हम उसको थोड़ा-थोड़ा करके समझेंगे। आज हम जो है एक शॉर्ट, शॉर्ट में थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे और फिर धीरे-धीरे उसमें और डिटेल में वीडियोस बनाएंगे। तो ऐसा समझ लो ये एक पार्ट वन है, ठीक है। हाँ, ये, ये क्लिनिक की इमेज है, जैसा आए कभी तो पहचान में आने को ना। ये हमारा anaemia. anaemia बहुत कॉमन है। जनरली हमारा ध्यान जब ये शुरू होता तो हमारा ध्यान उस तरफ जाता नहीं, फिर जब ये बहुत बढ़ जाता, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती, तब हमारा ध्यान इसकी तरफ जाता। anaemia मीन्स एकदम शॉर्ट में बताता आपको। ANAEMIA means a decrease in the oxygen carrying capacity of blood due to reduced concentration of hemoglobin और RBCs। मतलब oxygen कैरिंग कैपेसिटी जो है ब्लड की वो कम हो जाती, और वो होती किस वजह से? एक तो RBCs कम हो जाते या उसमें हीमोग्लोबिन कम हो जाता। और on the basis of RBCs size and haemoglobin content इसको अलग-अलग टाइप्स में बांटा गया है। मतलब उनके साइज़ के हिसाब से और हीमोग्लोबिन कंटेंट के हिसाब से अलग-अलग टाइप के anaemia होते हैं। Types of anaemia.
Microcytic hypochromic anaemia, macrocytic hyperchromic anaemia और megaloblastic anaemia, pernicious anaemia, haemolytic anaemia, aplastic anaemia. हाँ, ये अप्लास्टिक anaemia है, ये एल इधर आ गया, ये एल जो है ये इधर रहना था। Okay, aplastic anaemia, sickle cell anaemia और लास्ट वाला है साइडरोब्लास्टिक anaemia. अब देखो इसमें जो माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक क्रोनिक हाइपोक्रोमिक anaemia है, ये होता आरबीसी की साइज़ इसमें छोटी हो जाती है और वो होता लो एचबी कंटेंट की वजह से, जो हीमोग्लोबिन है उसका कंटेंट लो हो जाता, और ये होता आयरन की कमी के कारण। तो माइक्रोलाइटिक हाइपोक्रोमिक anaemia ये होता है आयरन की कमी की वजह से। सेकंड है मैक्रोसाइटिक हाइपरक्रोमिक anaemia. इसमें क्या होता कि आरबीसी की जो साइज़ है वो बढ़ जाती, मैक्रोसाइटिक हाइपरक्रोमिक, तो इसमें आरबीसी की साइज़ बढ़ जाती। और इसकी वजह क्या है? इसकी वजह है vitamin B twelve deficiency and folic acid deficiency. Vitamin B twelve की कमी की वजह से और फॉलिक एसिड की कमी की वजह से ऐसा होता है। उसके बाद है पर्नीशियस anaemia. पर्नीशियस anaemia जो है ये ये भी एक मेगालोब्लास्टिक anaemia है। इसमें क्या होता है कि जो स्टमक के अंदर में इंट्रिंस इंट्रिंसिक फैक्टर है उसका सिक्रीशन फेल हो जाता। पर्नीशियस anaemia में इंट्रिंसिक फैक्टर का सिक्रीशन फेल हो जाता, इसकी वजह से जो है पर्नीशियस anaemia होता है, उसको पर्नीशियस anaemia बोलते हैं। इसके बाद आता हीमोलाइटिक anaemia. हीमोलाइटिक जैसा कि नाम से ही है, लाइटिक, लाइटिक म्हणजे टूट फूट, तोड़ फोड़। तो हीमोलाइटिक इसमें क्या होता है कि बोन मैरो डिप्रेशन के कारण प्रीमेच्योर्ड डिस्ट्रक्शन हो जाते आरबीसी का। और ये और ये जो होता है ना, ये ये थोड़ा सा डेंजर भी है। ये बहुत सारी दवाइयों के इस्तेमाल से भी होता, बहुत सारी दवाइयाँ रहती, मेडिसिन्स मतलब ड्रग जो हीमो हीमोलाइटिक रहती, तो उसकी वजह से आरबीसी जो है वो टूट जाते और आरबीसी के टूटने से जो है आरबीसी कम हो जाते। जब ब्लड में आरबीसी कम हो जाएंगे तो उसको क्या बोलेंगे? anaemia. तो ये थोड़ा सा डेंजरस भी है और इम्यून इम्यून डिसऑर्डर के अंदर में भी ऐसा होता है।
उसके बाद में है अपला aplastic aplastic anaemia. Aplastic anaemia, अब अब इसमें भी देखो नाम से अप्लास्टिक एनीमिया, इसमें क्या होता है, बोन मैरो के हाइपोप्लासिया के कारण आरबीसी फॉर्मेशन कम हो जाते हैं, मतलब आरबीसी का प्रोडक्शन ही कम हो गया, आरबीसी बनेंगे ही कम, और जब आरबीसी कम बनेंगे तो उसकी डिफिशियंसी हो जाएंगी, आरबीसी की जब डिफिशियंसी होंगी तो एनीमिया होगा। ओके, और ये जो होता ना, ये जनरली साइटोटॉक्सिक ड्रग्स की वजह से होता। साइटोटॉक्सिक ड्रग्स आते हैं बहुत सारे जो बोन मेरो के सेल्स को डिस्ट्रक्ट कर देते हैं, तोड़ देते हैं, तो उसकी वजह से ये होता। और बोन मेरो डिसीज़ की वजह से भी होता है, यानी बोन मेरो में डिसीज़ होगी तो आरबीसीज बनेगी ही नहीं ज़्यादा, फॉर्मेशन ही नहीं होगा उसका। इसके बाद आता sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia बोले तो इसमें जो सेल्स है हीमोग्लोबिन के आरबीसीज, तो वो सिकल शेप के हो जाते। तो ये भी एक हीमोलाइटिक एनीमिया है, इसमें आरबीसी सिकल शेप के हो जाते, जिसकी वजह से ब्लड की विस्कोसिटी बढ़ जाती, मतलब खून जो है वो गाढ़ा हो जाता। अब जब खून गाढ़ा हो जाएगा, विस्कोसिटी उसकी बढ़ जाएगी, तो उसका फ्लो कम हो जाएगा, ब्लड के फ्लो में यानी ब्लड के बहाव के अंदर में जो है वो रुकावट आएंगी, इसकी वजह से इन्फाक इन्फेक्शन वगैरह होता है। उसके बाद में साइडरोब्लास्ट होता है, ये ये रिफ्रैक्टरी एनीमिया है। और ये भी बोन मैरो बोन मैरो में क्या होता है कि बोन मैरो में जो आयरन का इस्तेमाल होता आरबीसीज बनाने में, तो वो थोड़ा डिस्टर्ब हो जाता, बराबर नहीं होता। जब आरबीसीज का आयरन का यूज़ बराबर नहीं होगा तो आरबीसीज बनेंगे नहीं, तो उसके वजह इसको इस वजह से इसको रिफ्रैक्टरी एनीमिया बोलते हैं। ओके, तो ये मैंने एकदम थोड़ा थोड़ा बताया है, फिर बाद में अपन पार्ट टू, पार्ट थ्री ऐसे बहुत पार्ट बनेंगे इसके, तो धीरे धीरे एक एक चीज़ को जो है अपन डिटेल में जानेंगे ताकि हम अपनी सेहत का अच्छे से ख्याल रख पाए। ब्लड ब्लड जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है हर फंक्शन में, यानी बॉडी में हर जगह पे जहाँ पर भी हार्मोन पहुँचाना हो, न्यूट्रिशन पहुँचाना हो, वो ब्लड से ही होगा। ऑक्सीजन मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर है लाइफ का, ऑक्सीजन वो भी पहुंचाना है वो ब्लड से ही होगा, और ब्लड में भी आरबीसी से ही होगा, और आरबीसी में भी हीमोग्लोबिन से ही होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको अच्छे से समझना। अब इसका डायग्नोस्टिक टेस्ट, डायग्नोस्टिक टेस्ट जो है, जो मतलब शुरू जिससे अपन करते हैं वो है सीबीसी। सीबीसी बोले तो कंप्लीट ब्लड काउंट, और ये अच्छी जगह से करवाना जहाँ पे कंप्लीट ब्लड काउंट जो है वो कंप्लीट होता हो, जैसा कि ख़ास तौर पे आरबीसी की मॉर्फोलॉजी जो है वो अच्छे से उसमें डिफ़ाइन की गई हो, इस वजह से अच्छी लैब से इसको करवाना चाहिए। और ये बेसिक इन्वेस्टिगेशन है, फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन है, यानी जब भी सिम्टम्स आते हैं तो यही इसी टेस्ट के ज़रिए से जो है अपने को उसको कंफर्म करना पड़ता है। एक मिनट, इसमें सिम्टम्स वाला पार्ट रह गया क्योंकि सिम्टम्स बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ, तो ये देखो symptoms of anaemia, symptoms of anaemia देखो बहुत कॉमन कॉमन सिम्टम्स है। देखो ये दूसरी बीमारियों के अंदर में भी जो है ऐसा आ, होता है, ठीक है। तो इसको बहुत अच्छे से जो है डायग्नोस करना पड़ता है, अर्ली डायग्नोसिस अर्ली ट्रीटमेंट। तो symptoms of anaemia, symptoms of anaemia के अंदर में fatigue है, fatigue थकान महसूस होना, बहुत ज़्यादा थकान महसूस होना, वीकनेस, पेल और येलोइश, ये तो हर कोई जानता है, पेल और येलोइश स्किन, स्किन थोड़ी सी फेंट हो जाती है, पीली पड़ जाती है, irregular heart beat, shortness of breath, सांस लेने में दिक्कत होना, dizziness और light headedness, light headedness sir में एकदम हल्कापन महसूस होना, chest pain, cold hands and feet, हाथ पैर जो है ना वो एकदम ठंडे जैसे पड़ जाते हैं, सर दर्द, ये और भी बीमारियों के अंदर में होता है लेकिन anaemia के अंदर में ये जो है ये होता है। तो जब अगर ऐसा कुछ होता है तो हमको सीबीसी करवाना चाहिए, जो अपने फैमिली फिजिशियन है, जो अपने करीब में डॉक्टर्स है, उनको जाना चाहिए, उनको बताना चाहिए। आई बात ध्यान में। फिर उसके बाद जो है फिर डॉक्टर साहब डायग्नोस्टिक टेस्ट करेंगे, सीबीसी, फिर उसके बाद में होगा ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट के अंदर में जो है अब अकॉर्डिंग टू कॉज, anaemia का जो भी कॉज है वो कॉज के हिसाब से उसका ट्रीटमेंट होगा। ट्रीटमेंट के अंदर में आयरन ट्रीटमेंट है, विटामिन बी ट्वेल्व है, फॉलिक एसिड डिफिशिएंसीज है। तो ये जो आयरन डिफिशिएंसी अगर है तो आयरन देंगे, vitamin two B twelve deficiency है तो विटामिन बी ट्वेल्व देंगे, फॉलिक एसिड है तो डिफिशिएंसी। ये खुद से नहीं करना है, ये डॉक्टर करेंगे। आपको डॉक्टर के पास में जाना है और उनको बताना है। अगर वो सिम्टम्स आते हैं तो वो टेस्ट करेंगे आपकी, टेस्ट करने के बाद में वो आपको ट्रीटमेंट देंगे। हर चीज़ का डोज है, उसकी फार्माकोलॉजी है, आई बात ध्यान में। उसके बाद में एक और ट्रीटमेंट रहता है हीमे हीमेटोपोएटिक ग्रोथ फैक्टर करेक्शन। ये भी काफ़ी डिटेल टॉपिक है और इसके लिए भी स्किल्ड डॉक्टर लगते हैं। आई बात ध्यान में। तो ऐसा नहीं मेडिकल से लेके ऐसा टैबलेट सारा ऐसा नहीं खाने का, डॉक्टर के पास जाने का, उनको बताने का और वो फिर उसको ट्रीटमेंट करेंगे।
तो यहाँ पे हमारा इंट्रोडक्टरी पार्ट जो है वो ख़त्म होता है और मैंने हर चीज़ की थोड़ी थोड़ी इन्फॉर्मेशन जो है आपको दे दिया हूँ और इसके बाद में हर चीज़ पे अपन डिटेल वीडियो बनाएंगे ताकि आपको बात और अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। अगर आप यूट्यूब पे ये मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल इजी ट्रीटमेंट को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि जैसे ही इसका पार्ट सेकंड आएगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और अगर आप फेसबुक पे ये वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और फॉलो कीजिए। Thank you very much, bye bye.